If the amount is 3 by <clears throat> if the amount is 3 3 by 8 times the sum after 3 years at compound interest compounded annually, then find the rate of interest per annum. अगर अमाउंट वन रुपीज था तो वो तीन साल के बाद कितना हो गया है बच्चों? वो हो गया है थ्री थ्री बाई एट। तो अगर मैं इन दोनों को एट से मल्टीप्लाई कर दूं तो सिंपली एट रुपया कितना हो जाएगा बच्चों तीन साल में? वो हो जाएगा twenty seven by eight into eight, that imply twenty seven rupees. तो जब कभी भी इस तरह का क्वेश्चन हो ना तो ईयर के टाइम पीरियड को देखो कि कितने समय का टाइम गिवन है और थोड़ा सा कॉमन सेंस का यूज करो। compound interest में क्या होता है, जैसे मान लो ten percent rate of interest है तो एक साल के बाद अमाउंट कितना हो जाएगा, दस से ग्यारह हो जाएगा। दो साल में कितना हो जाएगा, हंड्रेड से लेकर हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन। तीन साल में कितना हो जाएगा, थाउजेंड से लेकर ये हो जाएगा वन डबल थ्री वन। तो ये है एक साल का अमाउंट, दो साल का अमाउंट और तीन साल का अमाउंट। अगर मुझे इस थ्री ईयर से वापस वन ईयर पे जाना है तो क्या करेंगे हम, इस पूरे अमाउंट का क्यूब रूट ले लेंगे। थाउजेंड का क्यूब रूट लेंगे तो टेन मिल जाएगा, वन डबल थ्री वन का क्यूब रूट लेंगे तो इलेवन मिल जाएगा। अगर मुझे सेकेंड ईयर से फर्स्ट ईयर पे जाना है तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट लेंगे और हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन का स्क्वायर रूट लेंगे तो हम फर्स्ट ईयर पे चले जाएंगे। और फर्स्ट ईयर ही हम क्यों निकाल रहे हैं, इसलिए कि फर्स्ट ईयर के केस में सिंपल इंटरेस्ट और compound interest दोनों इक्वल होता है। ये क्लियर है? तो अब कहानी सिंपल है, एट रुपया हो गया है ट्वेंटी सेवन रुपया, कितने टाइम पीरियड में, थ्री इयर्स में। तो आपको क्या करना है, एक साल के टाइम पीरियड में जाने के लिए आपको लेना है दोनों साइड का क्यूब रूट। तो एट का क्यूब रूट कितना हो जाएगा टू, और ट्वेंटी सेवन का क्यूब रूट कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा बच्चों थ्री। तो एक साल के टाइम पीरियड में कोई प्रिंसिपल दो से कितना हो गया है, तीन हो गया है, तो कितना इंटरेस्ट मिला है, वन रुपीज का इंटरेस्ट है, कितने पे, दो पे। तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आएगा, ये आएगा fifty percent, as simple as that. तो फंडा ये है कि जितना भी टाइम पीरियड गिवन है ना उसका एनथ रूट निकाल लो उतना। जैसे थ्री है तो क्यूब रूट, टू ईयर्स है तो स्क्वायर रूट, फोर ईयर्स होगा तो सिंपली फोर्थ रूट निकालेंगे, and as simple as that. कभी भी एग्जाम में, नॉर्मल एग्जाम में तीन साल से ज्यादा का क्वेश्चन आया नहीं है। For the I mean surprise के लिए आप फोर इयर्स का भी देख सकते हो कभी कभी, रेयरेस्ट टू रेयर है कि आपको ऐसा क्वेश्चन आएगा। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया। सो आंसर हमारा कौन सा होगा, option number B. So thanks for watching the video. If you like the video do subscribe the channel and share the channel with your friends.